आप सभी भाइयों बहनों का स्वागत है एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। इस वीडियो में आज बात करने वाला हूं झारखंड पॉलिटेक्निक के बारे में। जो भी विद्यार्थी फिफ्थ सेमेस्टर के होंगे या फिर थर्ड सेमेस्टर के या फिर फर्स्ट सेमेस्टर के, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें मैं कहूँगा, बताऊँगा। जो लोग भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करके अपने हर व्हाट्सअप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा ताकि ये इन्फॉर्मेशन वीडियो हर तक पहुँच सके। समझते हैं पहले सबसे पहले फिफ्थ सेमेस्टर के बारे में। फिफ्थ सेमेस्टर का एग्जामिनेशन का फॉर्म का नोटिस आ चुका है। कब आया है? 21 फरवरी को आया है। क्या कहा गया है? कहा यह गया है कि इन सभी को 28 फरवरी से लेकर 4 मार्च तक फॉर्म को भर लेना है, जो भी विद्यार्थी फिफ्थ सेमेस्टर में 2019-22 सेशन के होंगे। ठीक है, तो कुछ बच्चों का इसमें प्रश्न क्या आता है कि भैया एग्जामिनेशन फॉर्म को क्यों भरवाया जा रहा है, क्यों पैसा लिया जा रहा है? एग्ज़ाम आपकी नहीं होगी, ये पहले भी नोटिस आ चुका है। आपका एग्ज़ाम फॉर्म को इसलिए भरवाया जा रहा है ताकि जीयूटी को यह मालूम चल सके कि फोर्थ सेमेस्टर तक पढ़ने के बाद में ऐसे कौन से विद्यार्थी जिनको फिफ्थ सेमेस्टर की पढ़ाई नहीं करना था वो डिप्लोमा छोड़ चुके हैं। साथ में जो पैसा लिया जा रहा है वो इसलिए लिया जा रहा है ताकि आपका जो मार्कशीट से लेके आपका इंटरनल का जो नंबर मंगवा के आपको तैयार किया जाता है, माइग्रेशन मार्कशीट सब चीज़ के लिए, इसलिए पैसा लिया जा रहा है। ये पहले भी लिया गया था और अभी लिया जा रहा है। अगर एग्ज़ाम आपकी ऑफलाइन मोड में होती तो आपसे पंद्रह सौ रुपया लिया जाता, क्योंकि आपको उस वक्त में क्वेश्चन पेपर मिलता, आपको आंसर शीट के लिए कॉपीज़ मिलती, आपके लिए सेंटर पड़ती जहाँ पे जीयूटी को इन्वेस्टमेंट करना पड़ता। मगर ये सब चीज़ तो हो नहीं रही है, इसलिए मात्र पाँच सौ रुपये लिया जा रहा था कि आपका मार्कशीट को बनवा दिया जाए। अट्ठाईस मार्च से चार फरवरी के बीच में आपको एग्जामिनेशन फॉर्म को भरना है, जो ऑनलाइन भी आप भर सकते हो। अगर आप झारखंड में हो तो आप अपने से भरिएगा बिना लेट किए हुए, बिना देरी, क्योंकि ये छूट जाएगा तो फिर आपका फिफ्थ सेमेस्टर का फॉर्म छूट जाएगा और इसी के आधार पर आपका रिजल्ट मिलेगा। आप पास आउट भी सही समय पर नहीं हो पाइएगा क्योंकि आपका फिफ्थ सेमेस्टर क्लियर नहीं रहेगा। जो विद्यार्थियों को प्लेसमेंट मिल चुका है, कहीं अन्य राज्य में जा चुके हैं, वो लोग क्या कीजिएगा कि अपने अपने कॉलेज में अपने अपने एचओडी से बात कीजिएगा, उनको ऑनलाइन पेमेंट कर दीजिएगा। वो आपके लिए क्या करेंगे कि चालान कटवा कर आपका फॉर्म्स को भर देंगे। हर कॉलेज में जहाँ जहाँ प्लेसमेंट हो जाती है वहाँ वहाँ ये सुविधाएँ दी जाती है ताकि बच्चे प्लेसमेंट लेकर भी जो है गए वो कॉलेज का नाम ही किए हैं। और जो विद्यार्थी अभी झारखंड में नहीं है तो उनके लिए भी भरवाना कॉलेज का ही फ़र्ज़ बनता है। तो अट्ठाईस से चार मार्च को ध्यान दीजिएगा, अपने अपने कॉलेज से बात कर लीजिए। इस फॉर्म को भरने के, चालान कटवाने के बाद में अगर आप झारखंड में हो तो जाकर अपना कॉलेज में वेरिफिकेशन कर दीजिएगा, झारखंड में नहीं हो तो अपने अपने कॉलेज में भेज दीजिएगा। इसका ऊपर जो ऑफिशियल वीडियो आएगा, मतलब किस तरह से फॉर्म भरना है, कब चालान कटवाना है, किस तरह चालान कटवाना है, इसके ऊपर ऑफिशियल वीडियो आएगा। मैं प्रयास करूँगा कि अट्ठाईस फरवरी को जब फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा तो मैं एक वीडियो बनाकर अपलोड कर सकूँ, आप सभी लोग उसको देख लीजिएगा।
अब आ जाते हैं थर्ड सेमेस्टर के बारे में। जो बच्चे अभी थर्ड सेमेस्टर में हैं इनका ऑफिशियल नोटिस क्यों नहीं आया, फिफ्थ का क्यों आ गया? देखिए फिफ्थ वालों को क्या है ना कि कुछ कंडीशन होता है, इनका सेशन अब खत्म होने वाला है, 2022 में ये पास आउट हो जाएंगे। साथ में इनको परीक्षा देना है डी टू डी का, डिप्लोमा टू डिग्री का एंट्रेंस परीक्षा। जो जो बच्चे बीटेक करना चाहते हैं उनको ये एग्ज़ाम देना पड़ता है। एग्ज़ाम देने के लिए फिफ्थ सेमेस्टर का मार्कशीट चाहिए। अगर इनका सही समय पर एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरवाया जाएगा या इनका मार्कशीट नहीं बनता है तो कहीं ना कहीं इस फॉर्म इस फॉर्म को वो नहीं भर पाएंगे। इस कारण से इनका एग्जामिनेशन का नोटिस पहले आया। जो बच्चे थर्ड सेमेस्टर में इनके जो साथ में पढ़ रहे लेटरल एंट्री से जो एडमिशन लिए 2021 में, बल्कि अभी तक तो इनका एडमिशन ही चल रहा है लेटरल एंट्री वाला का थर्ड सेमेस्टर में। इनका जब एडमिशन पूरा क्लोज हो जाएगा जेसीसीबी की तरफ से, उसके बाद में इन सभी का रजिस्ट्रेशन करवाया जाएगा यूनिवर्सिटी की तरफ से। किनका, जो बच्चे लेटरल एंट्री से हैं इनको जब रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा उसके बाद में ही एग्जामिनेशन का फॉर्म भरवाने का नोटिस आएगा। क्योंकि आपके पास तो पहले से है, जो बच्चे रेगुलर हैं उनके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है, मगर इनके पास नहीं, तो दोनों को लेकर चलना है यूनिवर्सिटी को। और ये सब देरी हो रहा है किसकी वजह से, जेसीसीबी की वजह से। अगर वो सही समय पर काउंसलिंग करवा लेता तब जाके इनका अभी तक रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका होता। ठीक है, अब आ जाता हूँ फर्स्ट सेमेस्टर के बारे में। देखिए फर्स्ट सेमेस्टर का जो विद्यार्थी है ये लगातार सोच रहे हैं कि क्या इनको प्रमोशन मिलेगा। तो मेरा कहना है कि जब तक आपका पर कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाए आप पढ़ाई करते रहिए, और 99% चांस है कि आपको प्रमोशन नहीं मिलेगा, नो प्रमोशन। वो ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि आपका जो सेशन है वो 2021 से लेकर 2024 के बीच में है। ठीक है, ऐसे मैं आपके लिए आवाज़ तो काफ़ी बार उठाया था और कहा भी था कि कम से कम आपको मिल जाए, मगर यहाँ उल्टा ही हो गया, थर्ड को फिफ्थ को मिल गया, आपको नहीं मिला। तो आप अपनी पढ़ाई को बरकरार रखें। हम जब बात की यूनिवर्सिटी में तो उनका कहना था कि इनका सेशन में बहुत अभी लंबा समय है, अगर इनकी परीक्षा हम जहाँ छः छः महीना में होना चाहिए तो वहाँ अगर हम पाँच पाँच महीना में भी ले लेंगे तो इनका सही समय पर सेशन को हम कंप्लीट 2024 तक कर देंगे। इसलिए ये पढ़ाई करते रहे, उस पर विशेष ध्यान दें। बाद बाकी जो इनके हित के लिए होना चाहिए वो हम लोग कर ही रहे हैं। ठीक है, इसी वीडियो के माध्यम से मैं कुछ निवेदन करना चाहूँगा तकनीकी शिक्षा विद्यार्थी परिषद से, एवं उनको बधाई देना चाहूँगा कि उनका जो उनको उनका जो नाम घोषणा हुआ है 14-15 फरवरी के बीच में, जो अभी नए हमारे संयोजक जी बने हैं श्री अभिषेक कुमार जी, साथ में साथ संयोजक जो बने राज रोशन पांडे भाई और प्रणय भाई, आप तीनों को बहुत बहुत बधाइयाँ मेरे तरफ से, ताकि आप इसी तरह छात्र हितों के लिए आवाज़ उठाते रहे यूनिवर्सिटी के सामने में, और जो भी काम आपके द्वारा किया जा रहा है वो बहुत सही है और बहुत सराहनीय कार्य है, आप करते रहिए, हमेशा हम लोगों का समर्थन आपके साथ रहेगा। कुछ मांग क्या है कि काफ़ी सारे कॉलेज में क्या हो रहा है कि बच्चों को बोनाफाइड नहीं दिया जा रहा है, जबकि सरकार बार बार ई कल्याण का डेट आगे बढ़ा रही है बच्चों के लिए ही, और कुछ कुछ कॉलेज इनको बोनाफाइड दे ही नहीं रहे। काफ़ी सारे ऐसे गरीब बच्चे हमसे कांटेक्ट किए जिनके पास ना बुक खरीदने का पैसा है ना कॉपी खरीदने का पैसा है, तो वो सभी लोग जब जब हमसे लगातार प्रयास कर रहे हैं, मदद मांग रहे हैं, तो मैं तो अभी कर नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मैं खुद अभी कॉलेज में पढ़ रहा हूँ और बिजी हूँ।
तो आप लोग इसके लिए प्रयास कीजिए। एक जीपी कॉलेज जीपी कॉलेज में ज़्यादातर देखने को मिल रहा है, मैं नाम लेकर कह देता हूँ, जीपी आदित्यपुर में मैकेनिकल के एक बच्चे हैं जिनको ना बोनाफाइड दिया जा रहा है दो महीना से, ना ही उनके बारे में कुछ विचार किया जा रहा है। तो उनके लिए मदद कीजिए, हर कॉलेज में ये बोल दीजिए कि जब सरकार ने निर्देश दिया है कि आपको बोनाफाइड देना है तो फिर बोनाफाइड वो दे ताकि बच्चे फॉर्म भर सके। अट्ठाईस तक डेट है, डेट खत्म हो जाएगा। दूसरी क्या प्रॉब्लम है, एक और प्रॉब्लम है कि काफ़ी सारे बच्चे ये भी कह रहे हैं मुझसे कि टीएसबीपी लगातार जो मांग करती है प्लेसमेंट में वो ब्रांच वाइज नहीं करती है, बस प्लेसमेंट की मांग करती है। और जीयूटी भी क्या है कि हमेशा इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल ही देखता है या फिर ट्रिपल ई मैकेनिकल, मतलब वो देखता है ऑटोमोबाइल सेक्टर देखता है। प्रयास किया जाए कि जो बच्चे और भी है, जैसे कि सीएस हो गया, फूड टेक्नोलॉजी हो गया, माइनिंग हो गया, ये सब भी जो बच्चे वो झारखंड पॉलिटेक्निक के ही स्टूडेंट्स हैं, तो इनके लिए भी थोड़ा आवाज़ उठाया जाए विशेष तौर पर, ताकि इस सब जो बच्चे हैं, ये सब जो कॉलेज से बच्चे पढ़ते हैं वो सभी समर्थन कर सके और आगे आ सके। तो मेरा प्रयास रहेगा, निवेदन रहेगा टीएसबीपी के सभी आला अधिकारियों से कि आप इस बातों को महत्वपूर्ण लेते हुए, समझते हुए, संज्ञान लेते हुए कार्य कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आशा और उम्मीद है कि इस वीडियो को उन तक जरूर पहुँचा दिएगा टीएसबीपी जितने भी आला अधिकारी बैठे हुए हैं।